Hello friends, welcome to PSCADDA। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रक्त परिसंचरण तंत्र यानी कि blood circulation system. तो दोस्तों आज के वीडियो में हम पूरा देखेंगे कि blood circulation system क्या होता है, किस प्रकार से काम करता है, इसके कौन-कौन से पार्ट हैं और उनके क्या-क्या कार्य हैं, किस प्रकार से वो अपनी कार्यविधि को पूरे पूरा करते हैं, इन सभी के बारे में हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों आप अपना रक्त परिसंचरण तंत्र कंप्लीट करना चाहते हैं तो आज के वीडियो को अंत तक जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले रक्त परिसंचरण तंत्र है क्या? तो दोस्तों अगर हम देखें कि हमारा जो शरीर होता है या मानव का शरीर है, जीवों का जितने भी जीव हैं उनका शरीर है, उनके अंदर क्या होता है कि रक्त जो है पाया जाता है, यानी कि ब्लड पाया जाता है। और वो जो ब्लड होता है, जो खून होता है, इसका ट्रांसपोर्टेशन होता है शरीर के अलग-अलग भागों में। जैसे कि शरीर के अंदर जितनी भी सेल्स होती हैं, सेल्स तक जो है ब्लड को पहुंचाया जाता है और वहां से वापस लाया जाता है। और इस काम को करता है हमारा हार्ट, हमारा हृदय। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि ये रक्त का जाना, रक्त का आना, रक्त को खींचना, ये सारी जो प्रोसेस होती है ये होती है रक्त परिसंचरण तंत्र, या इसी को हम क्या कहते हैं, blood circulation system. कि शरीर के अंदर रक्त का प्रवाहित होना ही रक्त परिसंचरण तंत्र है। ठीक है, अगर हम देखें कि हमारा जो हृदय है वो कार्डियो, यानी कि उसको हम कार्डियो सेल से बना हुआ मानते हैं, उसके अंदर जो कोशिकाएं होती हैं वो पेराकार्डियक सेल्स होती हैं। तो रक्त परिसंचरण तंत्र जो है कार्डियक सिस्टम होता है। अब हम देखते हैं दोस्तों कि इसकी खोज किसने की सबसे पहले, तो विलियम हार्वे नाम का एक व्यक्ति था, उसने blood circulation system की खोज की थी। और इसने बताया कि जितने भी जीव हैं वो दो प्रकार के हैं, जितने भी जीव हैं वो दो प्रकार के हैं। दो प्रकार के कैसे? तो एक, एक प्रकार के जो जीव हैं उनमें खुला रक्त परिसंचरण तंत्र जो है पाया जाता है, और एक प्रकार के जो जीव हैं उनमें बंद परिसंचरण तंत्र जो है पाया जाता है। यानी कि रक्त परिसंचरण को इसने डिवाइड कर दिया और उसके बारे में जो है अच्छे से जानकारी दी। तो इसने बताया कि जितने भी पक्षी हैं, स्तनधारी हैं और जो जीव हैं, जिनके अंदर क्या पाई जाती है, वाहिकाएं पाई जाती हैं। वाहिका का मतलब कि नलियां जो हैं, या इनको हम कह सकते हैं कि जैसे कि शिरा होती है, धमनी होती है, यानी कि vains और Arteries होती है, keshikayen होती हैं, वाहिकाएं यानी कि नलियां, पाइप्स जो होते हैं, उनके माध्यम से अगर किसी जीव के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन होता है तो उसके अंदर बंद परिसंचरण या बंद रक्त परिसंचरण तंत्र जो है स्थित है। अगर किसी जीव के अंदर वाहिकाएं नहीं है, यानी कि वाहिका विहीन है, नली नहीं है, ठीक है, वाहिका विहीन है तो वाहिका विहीन है इसका मतलब कि उसके शरीर में ब्लड जो है, जितने भी टिश्यूज हैं उनके माध्यम से सर्कुलेट होता है। सर्कुलेट तो होता है भैया, बट टिश्यूज के माध्यम से होता है, नलियां नहीं है, डायरेक्टली सर्कुलेट हो जाता है छोटे छोटे जीवों में। जैसे कि आर्थ्रोपोडा नाम का एक वर्ग होता है जीवों का, जो अकशेरुकी जीव के अंतर्गत आते हैं, जिसमें कीट पतंग, उसके अलावा झींगा वगैरह, बिच्छू, ये ये सारे जीव जो है किसमें आते हैं, इसी में आते हैं आर्थ्रोपोडा में। तो उन सब के अंदर नलियां नहीं होती है ब्लड सर्कुलेशन के अंदर, हार्ट तो होता है बट ब्लड का जो सर्कुलेशन होता है वो टिश्यूज जो होते हैं उनके माध्यम से होता है। तो इस बेसिस पर इसने दो प्रकार के जीव बताए, जिनमें एक में खुला रक्त परिसंचरण तंत्र और एक में बंद रक्त परिसंचरण तंत्र जो है पाया जाता है। तो आपसे पूछा जाएगा कि बंद रक्त परिसंचरण तंत्र जो है किस प्रकार के जीवों के अंदर पाया जाता है। तो मेनली अगर हम बात करें तो जितने भी कशेरुकी जीव हैं उनके अंदर बंद रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। जैसे कि स्तनधारी जितने भी मैमल्स हैं, मैमल्स का मतलब जानवर और इंसान, जितने जैसे हाथी, घोड़ा, बंदर, ये सारे जानवर और इंसान यानी कि मानव सभी स्तनधारी के अंतर्गत आते हैं। उसके अलावा पक्षी, जितने भी एव्स हैं, जितने भी पक्षी हैं, जितने भी बर्ड्स हैं, वो भी इसी कैटेगरी, मतलब उनके अंदर भी वाहिका पाई जाती है, उनमें भी बंद रक्त परिसंचरण तंत्र होता है। जितने भी सरीसर्प होते हैं, जैसे कि सांप हो गया, मगरमच्छ हो गया, तो ये रेंगने वाले जितने भी जीव होते हैं इनके अंदर भी बंद रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। जितने भी उभयचर होते हैं, जैसे कि मेंढक हो गया, जो केचुआ है वो हो गया, तो इनके अंदर भी क्या पाया जाता है कि सॉरी केचुआ नहीं, कछुआ जो होता है उनके अंदर बंद रक्त परिसंचरण तंत्र जो है पाया जाता है। खुला किसके अंदर पाया जाता है, तो जितने भी आर्थ्रोपोडा वर्ग के जीव हैं उनके अंदर खुला रक्त परिसंचरण तंत्र जो है पाया जाता है। जैसे कि बिच्छू के अंदर, तितली के अंदर, झींगा के अंदर, कीट के अंदर जितने भी आ जाते हैं उन सभी के अंदर जो है खुला रक्त परिसंचरण तंत्र। जैसे कॉकरोच होता है, सबसे ज्यादा उसके अंदर जो है उसका जो हार्ट होता है सबसे ज्यादा कोष्टक होते हैं, तेरह कक्षों का उसका जो है एक हार्ट बना होता है, सबसे ज्यादा कोष्टक होते हैं उसके हार्ट में, फिर भी उसके अंदर खुला रक्त परिसंचरण तंत्र जो है पाया जाता है। तो इस प्रकार से रक्त परिसंचरण तंत्र क्या है, खोज किसने की थी, कितने प्रकार का होता है, इस चीज के बारे में अभी हमने देखा। बहुत ही बेसिक चीजें हैं और यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। उसके बाद हम चलते हैं आगे कि जो रक्त परिसंचरण तंत्र है इसके कौन-कौन से ऑर्गन है। देखो दोस्तों, तंत्र क्या होता है, तो तंत्र यानी कि एक सिस्टम जो अंगों के माध्यम से होता है और उसमें कोई एक अंग नहीं होता, यानी कि कोई एक पार्ट या कोई शरीर का एक ऑर्गन उसमें पार्टिसिपेट नहीं करता।
उसमें बहुत सारे पार्ट अंग जो है पार्टिसिपेट करते हैं। तो अगर हम बात करें कि जो blood circulation system है इसके अंदर कौन-कौन सी चीजें जो है होती हैं या इसके घटक क्या-क्या हैं, कौन-कौन इसमें पार्टिसिपेट करता है, तो इसमें पार्टिसिपेट करता है एक तो ब्लड। हालांकि ब्लड जो है एक प्रकार का टिश्यू है, तो ये क्या करता है कि इसमें पार्टिसिपेट करना है तो करता है, तो इसके बारे में कि ब्लड क्या है, कितने प्रकार का है, कैसे बनता है, जीवन काल कितना है, कैसा शेप होता है, क्यों होता है, सब कुछ देखना है रक्त के बारे में, क्योंकि प्रश्न पूछे जाते हैं। फिर दूसरा जो पार्ट होता है वो होता है दोस्तों रक्त वाहिनियां, यानी कि जितनी नलियां होती हैं हमारे शरीर में, मानव के अंदर भी होती हैं, सभी जानवरों के अंदर भी होती हैं, तो उनको हम कहते हैं रक्त वाहिनियां, यानी कि जो पाइप्स होते हैं, जो नलियां होती हैं, उनके बारे में देखना है हमें कि vains क्या होती है, आर्टरीज क्या होती है, keshikayen क्या होती है, उनके बारे में हमें देखना है। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण अंग जो होता है ब्लड सर्कुलेशन करने वाला, वो होता है मानव हृदय, या सभी जीवों के अंदर जो हृदय पाया जाता है उसके बारे में। तो ये तीनों जो है मोस्टली इंपॉर्टेंट ऑर्गन है जो blood circulation system को बनाते हैं या blood circulation system का पार्ट है। तो इन सभी के बारे में अब हम विस्तार से जानने वाले हैं। सबसे बारे जानेंगे दोस्तों हम रक्त के बारे में कि जो ब्लड होता है, जो खून होता है, उसका क्या काम है, कैसे बनता है, क्या है क्या नहीं है, सब कुछ। तो सबसे पहले देखें दोस्तों, तो जो ब्लड है, जो रक्त है, वो एक प्रकार का तरल, कौन सी कंडीशन में होता है, तरल, और एक प्रकार का संयोजी ऊतक है, टिश्यूज है, एक प्रकार का ऊतक है जो संयोजी ऊतक है, जो कनेक्ट करने का काम करता है या कनेक्ट होके जो है बना होता है, इसलिए इसको संयोजी ऊतक के नाम से हम जानते हैं। दूसरा, अब इसका निर्माण कहाँ पर होता है दोस्तों ब्लड का, तो अगर हम बात करें कि नॉर्मली जो ब्लड होता है या वयस्क इंसान जो होता है, बच्चे जो होते हैं, उनमें जो बोन मेरो होता है या अस्थि मज्जा जो होती है, बोन मेरो कहाँ पर होता है, तो हमारे जिसे गज्जा सॉरी मज्जा गुहा के नाम से भी हम जानते हैं, मज्जा गुहा। तो ये कहाँ पर होती है मज्जा गुहा, तो जितनी भी बोन होती है, जितनी भी अस्थियां या हड्डियां होती हैं हमारे शरीर में बड़ी बड़ी, उन अस्थियों के बीच में खोखला पार्ट जो होता है, अस्थियों के बीच में खोखला पार्ट जो होता है, खोखला हिस्सा, जैसे कि एक हड्डी मैं बना देता हूं आपके सामने कि ये एक हड्डी है, ठीक है। अब इस हड्डी को बाहर से तो कवर किया जाता है, पर बीच में इसके एक खोखला हिस्सा होता है, तो ये खोखला हिस्सा इसके अंदर ही मज्जा गुहा, इसी को मज्जा गुहा कहते हैं, बोन मेरो कहते हैं, और इसी के अंदर जो है ब्लड का निर्माण होता है। बट कब, जन्म के बाद। जन्म से पहले अगर हम बात करें कि जन्म से पहले ब्लड का निर्माण शरीर में कहाँ पर होता है, तो जन्म से पहले लीवर में, कहाँ पर होता है, लीवर में ब्लड का निर्माण होता है, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जाएगा कि भ्रूण अवस्था में ब्लड का निर्माण कहाँ पर होता है, तो भ्रूण अवस्था में ब्लड का निर्माण जो है लीवर में होता है। और जन्म के बाद या वयस्क में जो ब्लड है उसका निर्माण कहाँ पर होता है, तो बोन मेरो में होता है या मज्जा गुहा में होता है, जिसको हम कह सकते हैं कि अस्थि या हड्डी के बीच का जो खोखला हिस्सा होता है उस हिस्से में ब्लड का निर्माण होता है। अब बात करें कि एक व्यक्ति है नॉर्मल, उसमें लगभग कितना ब्लड होता है, ऐसे भी प्रश्न जो है एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो एक व्यक्ति में अगर हम बात करें तो नॉर्मली पाँच से सात लीटर जो है ब्लड पाया जाता है, पाँच से सात लीटर या पाँच से छह लीटर का भी एक रेशियो रहता है। और इतना ही ब्लड मतलब कितना होता है, तो जितना व्यक्ति का वजन होता है, जितना वेट होता है, लगभग उसका सात से आठ परसेंट होता है। सात से आठ परसेंट जो है व्यक्ति के वजन का जो है ब्लड प्रतिशत पाया जाता है। अब ब्लड जो है दोस्तों इसका पीएच मान कितना होता है, तो इसका पीएच मान होता है सात दशमलव चार। और इस दृष्टि से अगर देखें तो ब्लड की जो प्रकृति होती है वो हल्की कैसी होती है, क्षारीय प्रकृति होती है, क्योंकि इसका जो पीएच है वो सात दशमलव चार है, जिसकी वजह से इसकी प्रकृति क्षारीय होती है। पीएच जो है कई बार एग्जाम में पूछा गया है, याद कर लेना इसको, नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना इस टॉपिक का कि जो ब्लड है वो क्या है, एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक है। इसका निर्माण कहाँ पर होता है, तो इसका निर्माण अस्थि मज्जा के अंदर होता है। व्यक्ति में लगभग कितना ब्लड पाया जाता है, तो पाँच से सात लीटर ब्लड पाया जाता है। पीएच कितना होता है, तो पीएच सात दशमलव चार होता है। और इसकी प्रकृति कैसी होती है, तो इसकी प्रकृति जो है क्षारीय होती है। ये सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे भी हुए हैं, आगे भी पूछने की पूरी पूरी संभावना है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यहाँ तक की चीज़ें जो हैं आपको समझ में आ रही हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं, तो वीडियो को लाइक करें और अगर समझ में आ रहा है ब्लड के बारे में तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब हम थोड़ा सा और जानेंगे ब्लड के बारे में कि ब्लड जो है स्टोर कहाँ पर होता है। जैसे कि अगर हम नॉर्मली देखें, एक वाइट स्लाइड मैंने ले ली, नॉर्मली अगर हम देखें तो ब्लड जो है उसका स्टोरेज जो है शरीर में होता है, बट बहुत कम। शरीर में प्लीहा नाम की एक जगह होती है या प्लीहा नाम का एक ऑर्गन होता है जिसको हम स्प्लीन भी कहते हैं, और इसको नॉर्मली जो है तिल्ली के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, कई बार जो है एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आया है। अब ये एक थैली नुमा स्ट्रक्चर होता है, कैसा भाग होता है, थैली नुमा भाग होता है या थैली नुमा स्ट्रक्चर होता है, जिसकी क्षमता होती है 240 मिलीलीटर। कितनी क्षमता होती है भैया इसकी, तो 240 मिलीलीटर की इसकी क्षमता होती है। और इसके अंदर क्या होता है, तो ब्लड यानी कि जो रक्त होता है उसको स्टोर किया जाता है या ब्लड का जो है भंडार भंडारण जो है यहाँ पर होता है, ब्लड जो है उसको स्टोर करने का काम करते हैं। ठीक है, इतना चीज समझ में आ गई। अब जब हम ब्लड डोनेट करते हैं, ब्लड डोनेशन किया जाता है, तो ब्लड डोनेशन के बाद जो ब्लड है उसको लैब में कैसे स्टोर करते हैं, लैब में भंडारण जो है किस प्रकार से करते हैं। तो अगर लैब में देखा जाए दोस्तों तो एक फिक्स टेम्परेचर होता है कि फोर डिग्री सेल्सियस, अगर इस टेम्परेचर पर आप ब्लड रखोगे तो ही ब्लड जो है सुरक्षित रह सकता है। और मैक्सिमम कितने डेज तक कर सकते हैं, तो फोर्टी डेज तक जो है इसको स्टोर कर सकते हैं। इसके लिए भी एक शर्त होती है कि जो ब्लड डोनेट किया गया है उस ब्लड के अंदर ऑक्सलेट जो है वो मिलाना पड़ेगा। ऑक्सलेट एक प्रकार का पदार्थ होता है, इसको मिलाकर ही ब्लड को जो है स्टोर कर सकते हैं, भंडारित कर सकते हैं। अदरवाइज ब्लड के अंदर जो जीवित ऊतक होते हैं वो मर जाते हैं, डेड कंडीशन में आ जाते हैं, फिर उसका कोई रोल नहीं रहता। तो आपसे पूछा जा सकता है कि लैब में ब्लड को कितने दिनों तक स्टोर कर सकते हैं, तो 40 डेज तक कर सकते हैं। किस टेम्परेचर पर करना पड़ता है, चार डिग्री सेल्सियस पर करना पड़ता है। क्या मिलाना पड़ता है, तो उसमें ऑक्सलेट की मात्रा मिलाकर ही स्टोर कर सकते हैं, अदरवाइज उसके जो घटक हैं वो मर जाएंगे और ब्लड किसी काम का नहीं रहेगा। तो इसका भंडारण कहाँ पर होता है उसके बारे में हमने देखा। अब हम बात करते हैं कि रक्त जो है उसके अंदर क्या-क्या होता है। रक्त नॉर्मली हम जिसे रक्त समझते हैं, जिसे हम ब्लड समझते हैं, वो ही रक्त नहीं होता, उसके बहुत सारे पार्ट होते हैं। तो मेनली अगर हम देखें तो रक्त को हम दो अलग-अलग भाग में डिवाइड करते हैं। एक पार्ट है रक्त का प्लाज्मा और एक पार्ट होता है कणिका। जो रक्त का बड़ा पार्ट होता है या मैक्सिमम पार्ट होता है पचपन प्रतिशत, उसे हम कहते हैं प्लाज्मा, और जो पैंतालीस परसेंट पार्ट होता है वो होता है कणिका। तो प्लाज्मा के बारे में अगर हम देखें तो ये एक प्रकार का रंगहीन द्रव्य होता है जो ब्लड के अंदर होता है, और ये हमारे शरीर की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको बढ़ाने का काम करता है। कणिकाओं की अगर हम बात करें तो यहाँ से प्रश्न आता है, ये मोस्टली तीन प्रकार की होती है, तीन अलग-अलग इनके नाम होते हैं या तीन प्रकार होते हैं। एक नाम आपने सुना होगा RBC यानी कि लाल रक्त कणिकाएं, एक होती है डब्ल्यूबीसी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स या इनको श्वेत रक्त कणिकाएं हम कहते हैं, और एक होती है प्लेटलेट्स। तो प्लेटलेट्स यानी कि बिंबाणु भी इनको हम कहते हैं। तो ये मोस्टली तीन प्रकार की रक्त कणिकाएं होती हैं और इनकी संख्या कितनी होती है, पैंतालीस परसेंट होती है। बाकी क्या होता है, पचपन प्रतिशत प्लाज्मा होता है। तो अब हमें प्लाज्मा के बारे में भी देखना है कि प्लाज्मा किस प्रकार से बनता है, कहाँ पर क्या करता है उसके बारे में। फिर हमें कणिकाओं के बारे में भी देखना है कि कितने प्रकार की क्या-क्या होता है।
तो दोस्तों अगर हम प्लाज्मा के बारे में देखें कि प्लाज्मा जो है रक्त का सबसे बड़ा घटक है, ठीक है। प्लाज्मा थेरेपी कोविड के समय में भी चली थी, तो ये उसी प्लाज्मा की बात हो रही है जो हमारे शरीर में होता है, बट इसका कोई रंग नहीं होता, पानी के जैसा होता है, इसलिए इसको कहा जाता है कि एक रंगहीन पदार्थ है। अब इसके अंदर क्या क्या होता है, तो इसके अंदर मोस्टली दो तरह की चीजें होती है कि ये 92% पार्ट इसका जो है वाटर ही होता है, यानी कि पानी होता है बानवे प्रतिशत, और आठ प्रतिशत जो भाग होता है वो कार्बनिक और अकार्बनिक लवण, उसके साथ साथ प्रोटीन होते हैं। लगभग सात परसेंट चीजें होती हैं और एक परसेंट क्या होता है, तो एक परसेंट इसमें प्रोटीन होते हैं, प्रोटीन की मात्रा होती है। तो कौन कौन से प्रोटीन इसके अंदर होते हैं, तो इसके अंदर जो है fibrinogen protein, thrombin protein, prothrombin protein, ये जो प्रोटीन्स होते हैं ये प्लाज्मा के अंदर पाए जाते हैं। जो एक तो जो रक्त का थक्का है उसको जन, जमने में सहायक होता है, दूसरा उसके अलावा जितनी भी रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी कि रोगों से लड़ने की जो क्षमता है उसको लिए जो है ये इंपॉर्टेंट होते हैं ये सारे प्रोटीन्स, ठीक है। तो इसमें सात प्रतिशत के आसपास कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ होते हैं, लगभग एक प्रतिशत प्रोटीन होते हैं और बानवे परसेंट पानी होता है। और काम क्या करता है, तो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, ठीक है। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है उसको बढ़ाने का काम करता है। उसके बाद बात आती है दोस्तों रक्त कणिकाएं की। तो रक्त कणिकाएं तीन प्रकार की हैं। एक का नाम है RBC, यानी कि लाल रक्त कणिकाएं, जिनको हम RBC या Red blood cells के नाम से भी जानते हैं। अब यहाँ से भी बहुत सारे प्रश्न जो है हमसे पूछे जाते हैं। तो इनका जो रासायनिक नाम है या इनको रासायनिक रूप से एंथ्रोसाइट्स के नाम से जाना जाता है। इसकी खोज जो है किसने की थी, तो इनकी जो खोज है वो मेलफेंगी नाम का एक वैज्ञानिक था और उसका एक साथी था जिसका नाम था स्वार्टड्रम। स्वार्टड्रम जो है, इन दोनों ने मिलकर इसकी खोज की थी। अब अगर हम बात करें कि जो RBC है इनका शेप कैसा होता है, यानी कि इनका आकार कैसा होता है, कैसे हमें दिखाई देती है, तो दोस्तों इनका जो शेप होता है वो एक राउंड टेबलेट जो होती है, यानी कि गोल गोली जो है आपने देखी होगी, उसके आकार का इसका शेप होता है, ऐसे गोल गोल, जैसे कि आपने बहुत सारी बार टीवी एड्स वगैरह में देखी होगी, तो ये गोल गोल जो राउंड टेबलेट शेप में जो है होती है। और अगर हम साइज इनका देखें कि साइज कितना होता है, तो इनके साथ साइज की अगर हम बात करें तो पाँच से दस माइक्रोन के बीच इनका साइज होता है, यानी बहुत ही छोटी साइज की रक्त कणिकाएं होती हैं जो ब्लड के अंदर घुली होती हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट इनका होता है। अब ये रेड क्यों होती है, तो इनका मुख्य कारण है कि इनके अंदर जो है हीमोग्लोबिन पाया जाता है। हीमोग्लोबिन कैसे बनता है, आयरन से, और इनके अंदर हीमोग्लोबिन पाया जाता है जिसका महत्वपूर्ण कार्य होता है कि ये ऑक्सीजन का और कार्बन डाइऑक्साइड, उसके अलावा जितने भी भोज्य पदार्थ या जितनी भी चीजें हम खाते हैं, ग्लूकोज वगैरह, तो उन सभी का ट्रांसपोर्टेशन करता है। उसके साथ साथ एनर्जी ट्रांसपोर्टेशन का काम भी करता है। तो हीमोग्लोबिन इसका मुख्य घटक है, जिसकी वजह से इसका रंग जो है लाल होता है। और हीमोग्लोबिन क्या करता है, तो ऑक्सीजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का शरीर में परिवहन करता है। इसके अलावा जितने भी ऊर्जा होती है शरीर में उसका ट्रांसपोर्टेशन करने के लिए भी सहायक होता है या उसका ट्रांसपोर्टेशन करता है। उसके अलावा जितने भी भोज्य पदार्थ होते हैं उनका भी ट्रांसपोर्टेशन करने का काम करता है हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन किसके अंदर होता है? RBC के अंदर। RBC किसके अंदर होती है? ब्लड के अंदर। तो ये सारे कार्य कौन करता है? RBC करती है। या ये सारे कार्य कौन करता है? तो ये सारे कार्य जो है ब्लड करता है, रक्त करता है। अब अगर हम बात करें दोस्तों तो ये इसका जो जीवन काल होता है, जैसे कि जन्म होता है, इसका निर्माण होता है, तो आपसे पूछेगा कि RBC का निर्माण कहां पर होता है, ठीक है। तो RBC का निर्माण जो है वो होता है अस्थि मज्जा में। जहां पर ब्लड का निर्माण होगा वहीं पर इसका निर्माण होगा। अस्थि मज्जा में जो है RBC का निर्माण होता है, वहां पर इसका जन्म होता है। अभी हमने बात करी थी कि बोन मेरो या अस्थि मज्जा क्या है, तो जो हड्डी के बीच में खोखला पार्ट होता है उसी को हम अस्थि मज्जा कहते हैं। तो वहां पर निर्माण होता है। उसके बाद इसका जो जीवन काल होता है वो होता है 120 दिन। कितना होता है? 120 दिन। उसके बाद इसका नष्टीकरण होता है। तो नष्टीकरण कहाँ पर होता है? तो जो प्लीहा, मैंने बताया था कि जहां पर ब्लड को स्टोर किया जाता है उसी प्लीहा में RBC जो है उसकी डेथ होती है, उसकी मृत्यु होती है। इसलिए जो प्लीहा है उसको RBC की कब्र कहा जाता है। प्लीहा को क्या कहते हैं? RBC की कब्र, या RBC की कब्र का कौन सा पार्ट है, कौन सा अंग है, तो प्लीहा है। एक और प्रश्न यहां से पूछा जाता है कि इनकी संख्या कितनी होती है, तो इनकी संख्या होती है लगभग 45 से 50 लाख, या मिलियन में अगर हम देखें तो साढ़े चार से पांच मिलियन पर एम एम क्यूब। और ये प्रश्न जो है अभी रिसेंटली एग्जाम्स में पूछा गया है। कल मैं एक एग्जाम देने गया था तो वहां पर ये प्रश्न जो है पूछा गया था। तो आपके एग्जाम में भी ऐसे प्रश्न जो है पूछे जा सकते हैं कि इनकी संख्या कितनी है, तो 45 से 50 लाख पर एम एम क्यूब, यानी कि मिलीमीटर क्यूब जो एरिया होता है वहां पर इतनी संख्या जो है इनकी होती है। अगर हम बात करें कि रक्त जो है, रक्त कणिका है, उसमें सबसे ज्यादा संख्या इन्हीं की होती है, लगभग 90% के आसपास, 99 तो नहीं, 90% जो संख्या है वो किसकी होती है? RBC की होती है। सबसे ज्यादा इनका काउंटिंग होती है, सबसे ज्यादा इनका नंबर होता है, सबसे ज्यादा इनकी संख्या होती है, ठीक है। उसके बाद एक और प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है RBC से कि क्या RBC जो है उसकी सेल्स में या उसकी जो कोशिका है उसमें केंद्रक होता है? तो इसमें केंद्रक नहीं होता, ये बात आपको ध्यान रखनी है। केंद्रक का अभाव होता है या केंद्रक नहीं होता। अब केंद्रक नहीं होगा किसी सेल में, किसी कोशिका में, तो क्या उसका विभाजन हो सकता है?
ठीक है, क्या विभाजन हो सकता है? तो भैया अगर हम बात करें कि केंद्रक नहीं है तो कोशिका का विभाजन नहीं हो सकता, यानी कि RBC से RBC का निर्माण जो है संभव नहीं है। RBC का जन्म होता है तो उसकी मृत्यु होगी, उससे नई RBC का निर्माण नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसके अंदर केंद्रक जो है नहीं पाया जाता। बट कुछ विशेष जीव होते हैं जैसे कि ऊंट और लामा, उनकी जो RBC होती है उनमें जो है केंद्रक पाया जाता है और ये वाला प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आपने अभी तक ये चीजें नोट नहीं की है तो इस स्क्रीन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बाद में अपने नोटबुक में इनको नोट कर लेना, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रश्न पूछे जाएंगे और पूछे गए हैं इन चीजों से। चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे जो व्हाइट ब्लड सेल्स हैं, श्वेत रक्त कणिकाएं हैं, उनके बारे में, जिनको हम इन शॉर्ट डब्ल्यूबीसी के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों डब्ल्यूबीसी जो है इनका रासायनिक नाम है ल्यूकोसाइट्स। इनको क्या कहते हैं हम? ल्यूकोसाइट्स के नाम से जानते हैं। इनकी संख्या कितनी होती है? तो इनकी संख्या होती है कम, यानी कि दस हजार पर एम एम क्यूब होती है। यानी कि अगर हम बात करें कि 600 RBC है तो उसके अनुपात में कितनी, केवल एक डब्ल्यूबीसी होती है। इनका साइज कितना होता है? तो इनका साइज होता है 10 से 18 माइक्रोन का। ये यानी कि RBC से साइज इनका बड़ा होता है। शेप कैसा होता है? तो कोई फिक्स शेप नहीं होता, किसी भी प्रकार की ये हो सकती है। इनका निर्माण कहां पर होता है? तो निर्माण वही अस्थि मज्जा में होता है। फिर बात आती है कि इनका जीवन काल कितना है, तो 2 से 4 दिन जो है डब्ल्यूबीसी का जीवन काल होता है। अगर डब्ल्यूबीसी अनियंत्रित रूप से बढ़ रही है, यानी कि इनकी संख्या जो है शरीर के अंदर बढ़ रही है, 10,000 पर एम एम क्यूब से ज्यादा हो रही है, तो इसको ल्यूकेमिया के नाम से जानते हैं, या इसे जो है ब्लड का कैंसर भी कहा जाता है। ल्यूकेमिया जो ब्लड का कैंसर होता है किसकी वजह से होता है? डब्ल्यूबीसी की वजह से होता है। कार्य क्या करती है? तो ये प्रतिरक्षा तंत्र जो है, यानी कि जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको बढ़ाने का काम करती है डब्ल्यूबीसी, ये इसका महत्वपूर्ण कार्य होता है। ये ट्रांसपोर्टेशन का कार्य जो है नहीं करती। इनका साइज जो है वो 10 से 18 माइक्रोन के बीच में होता है। ये अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जैसे 10 से 15 माइक्रोन के बीच, 15 से 18 माइक्रोन के बीच, 18 से 20 माइक्रोन के बीच, तो इनको जो है अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों प्लेटलेट्स के बारे में, जिनको हम रक्त पट्टिकाएं भी कहते हैं या जिनको नॉर्मली हम बिंबाणु के नाम से भी जानते हैं। जो बिंबाणु है उनकी खोज जो है विलियम ओस्लर नाम के व्यक्ति ने की थी और इनको साधारणतः या रासायनिक रूप से थ्रोम्बोसाइट्स के नाम से जाना जाता है। इनका रासायनिक नाम क्या है? तो रासायनिक नाम इनका जो है थ्रोम्बोसाइट है।
इनका जीवन काल कितना होता है? तो लगभग एक सप्ताह या सात दिन जो है इनका जीवन काल होता है। और इनके अंदर जो है थ्रोम्बिन प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए ये रक्त का थक्का या रुधिर का जो थक्का होता है, धक्का लिख दिया है यहाँ पर, थक्का यानी कि ब्लड क्लॉट, उसको बनाने में ये मदद करती है। रक्त पट्टिकाएं या प्लेटलेट्स जो है इनके अंदर जो थ्रोम्बिन प्रोटीन होता है और उसी थ्रोम्बिन प्रोटीन के कारण क्या बनता है, ब्लड क्लॉट बनता है, या हम कह सकते हैं कि रक्त का थक्का जो है बनता है। तो किस प्रकार से बनता है रक्त का थक्का, क्या प्रोसेस होती है? तो दोस्तों इसकी एक लंबी प्रोसेस होती है, है ना। तो क्या प्रोसेस होती है उसके बारे में अगर हम बात करें तो जब शरीर में विटामिन के और जो कैल्शियम तत्व है इनकी मौजूदगी होगी तो थ्रोम्बिन प्रोटीन जो है वो प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाएगा। अब प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन जो है वो फाइब्रिनोजन जो है उसमें कन्वर्ट हो जाएगा। फाइब्रिनोजन जो है एक जाली बनाएगा और जहां पर चोट लगती है उस स्थान पर जो RBC है फिर उसको कवर कर देगी। तो ये ब्लड क्लॉट होता है, यानी कि चोट लगने के बाद जो खुरंड बनती है उसमें क्या होता है कि जो प्लेटलेट्स होते हैं, जो बिंबाणु होते हैं वो सहायक होते हैं। तो दोस्तों अभी तक हमने देखा कि रक्त जो है उसके घटक क्या क्या है। अब हमें देखना है कि जो rakta samuh है यानी कि blood group, वो उसकी खोज किसने की थी, कौन कौन से होते हैं, इनके बारे में अभी हम डिटेल से चर्चा तो नहीं करेंगे, बट बेसिक बेसिक से यानी कि जो प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में उनके बारे में हम चर्चा करने वाले। अगर आप blood group को कंप्लीटली पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट करके मुझे जरूर बताना, ताकि मैं blood group के ऊपर ही एक नया वीडियो बना दूं, क्योंकि blood group को समझने में काफी टाइम लगता है, काफी लंबा टॉपिक है। यहाँ पर हम बेसिक बेसिक सी चीजें हम इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों blood group जो है उसकी खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी। blood group का निर्धारण करने के लिए एक ग्लाइकोप्रोटीन होता है, उसके अंदर दो चीजें होती हैं, एक होता है एंटीजन जिसे प्रतिजन भी कहते हैं और एक होता है एंटीबॉडी जिसे प्रतिरक्षी भी कहते हैं। उनके बेस पर blood group जो है उसका निर्धारण किया लैंडस्टीनर ने और इसने चार प्रकार के blood group बताए, यानी कि एंटीजन के आधार पर एंटीजन दो होते हैं, एक ए और एक बी, और एंटीबॉडी भी दो प्रकार के इसने बताए, ए और बी, यानी कि एक स्मॉल ए और बी जो है वो एंटीबॉडी है और कैपिटल ए और बी जो है वो एंटीजन है। तो जो एंटीजन किसी व्यक्ति के अंदर है तो उस प्रकार का एंटीबॉडी नहीं होगा, ऐसा इसने बताया। और अगर जो एंटीबॉडी है तो उस प्रकार का एंटीजन जो है उसके अंदर नहीं होगा। तो इस बेसिस पर उसने blood group बनाया। तो उसने चार blood group बताया इसमें कि एक व्यक्ति वो हो सकता है जिसके अंदर ए एंटीजन उपस्थित है, तो क्या होगा कि बी उपस्थित नहीं है तो बी एंटीबॉडी में कन्वर्ट हो गया।
किसी व्यक्ति के अंदर बी एंटीजन उपस्थित है तो ए जो है एंटीबॉडी में कन्वर्ट हो गया। किसी व्यक्ति के अंदर ए और बी दोनों एंटीजन उपस्थित हैं तो यहाँ पर कुछ भी नहीं, यानी कि एंटीबॉडी में कोई भी कन्वर्ट नहीं हुआ। और ऐसा भी व्यक्ति है जिसके अंदर ए और बी दोनों जो थे एंटीजन नहीं बचे और वो एंटीबॉडी में कन्वर्ट हो गए। तो इस बेसिस पर इसने चार अलग अलग प्रकार के blood group बताए। तो एक blood group ए जो लगभग 25 परसेंट लोगों में पाया जाता है, blood group बी लगभग 35 परसेंट लोगों में पाया जाता है और blood group ए बी लगभग 10 परसेंट और लगभग ओ जो है वो 30 से 35 प्रतिशत लोगों के अंदर ओ blood group पाया जाता है। तो इस प्रकार से चार प्रकार के अलग अलग जो blood group है उनका निर्धारण कर दिया लैंडस्टीनर ने। और कुछ समय के बाद आरएच फैक्टर की खोज हुई। आरएच फैक्टर यानी कि इनको प्लस और माइनस में, क्योंकि एक नया एंटीजन खोजा गया था, सॉरी नई एंटीबॉडी जो है उसको खोजा गया था, जिसके बाद आरएच फैक्टर आया। तो आरएच जो है एक बंदर के ऊपर रिसर्च हुई थी और उसमें खोजा गया, इसलिए इसको उस बंदर के नाम रिशियस उसका नाम था, इसलिए उसके आगे के दो वर्ड ले लिए आर एच और आर एच फैक्टर बन गया। तो इसकी खोज जो है लैंडस्टीनर और विनर ने की थी, जिससे ये blood group A positive A negative इस प्रकार से जो है बनाए गए। तो इनके बारे में अगर डिटेल से आप समझना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताया, मैं स्पेशल वीडियो जो है blood group के ऊपर बना दूंगा। चलिए आज की क्लास में हम आगे बढ़ते हैं और हमारा जो blood circulation system है उसके दूसरे पार्ट पर चलते हैं। और दूसरा पार्ट है रक्त वाहिनियां, यानी कि जो रक्त को प्रवाहित करती है हमारे शरीर में, जो नसें होती हैं, जो नलियां होती हैं, उनके बारे में। तो दोस्तों ये जो नलियां होती हैं तीन प्रकार की होती है। एक होती है dhamaniya, एक होती है shirayen और एक होती है keshikayen. यानी कि इनको तीन अलग अलग पार्ट में डिवाइड किया गया। धमनी किसे कहते हैं? तो वे वाहिकाएं जो क्या करती हैं, हमारे शरीर में शुद्ध रक्त को प्रवाहित करती हैं। क्या करती हैं? शुद्ध रक्त को प्रवाहित करती हैं, उनको हम क्या कहते हैं? dhamaniya. तो शुद्ध रक्त को कैसे प्रवाहित करेगी? तो हमारा हार्ट, हमारा जो हृदय है वो विभिन्न अंगों तक जिन नलियों के माध्यम से रक्त को पहुंचाता है वो होती है dhamaniya. और ये रेड वाली जो दिखाई दे रही है शरीर में आपको कि जो हार्ट से लगी हुई है और शरीर के विभिन्न अंगों में ब्लड को सर्कुलेट करती है, पहुंचाती है, तो उनको हम क्या कहेंगे? dhamaniya. एक होती है shirayen, तो ये क्या करती है कि अशुद्ध रक्त जो है उसको सर्कुलेट करती है। जो हरी या ब्लू वाली जो आपको दिखाई दे रही है ये है shirayen हैं, और ये क्या करती हैं तो शरीर के विभिन्न भागों से जो ब्लड है उसको कहां पर लेकर आती है, तो शरीर के विभिन्न भागों से हृदय तक लेकर आती है।
तो एक वो नलियां जो शुद्ध रक्त को प्रवाहित करती है, एक वे नलियां जो अशुद्ध रक्त को प्रवाहित करती है, तो उनको धमनी और शिरा के रूप में डिवाइड किया। अब इनके जो मोस्ट आगे आगे वाले जो पार्ट होते हैं उन पर इनकी साइज जो है बहुत छोटी हो जाती है, यानी कि जो केश होते हैं बाल उनके जैसे हो जाती है, तो इसलिए इन दोनों को ही आगे वाले पार्ट को केशिका के रूप में जाना जाता है। अब धमनी और शिरा में कुछ अपवाद हैं, तो इनमें क्या अपवाद हैं, तो एक धमनी और एक शिरा जिसका नाम है पल्मोनरी या फफूंसी के नाम से भी उसको जानते हैं, पल्मोनरी। तो जो पल्मोनरी या फफूंसी शिरा है वो क्या करती है, तो वो शुद्ध रक्त को परिवहित करती है। ये पूछा जाता है एग्जाम में। ये क्यों करती है, हम हार्ट के बारे में जब देखेंगे तब इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और एक धमनी होती है जो अशुद्ध रक्त को प्रवाहित करती है और उसका नाम भी क्या है, तो उसका नाम भी फफूंसी या पल्मोनरी ही है। तो ये क्या है, केवल ये अपवाद है, इसके अलावा बाकी सारे जो हैं वो आ, सही से काम करते हैं या जिनका जो काम है वही काम इनके द्वारा किया जाता है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं कि अपना जो मानव हृदय है वो किस प्रकार से काम करता है, उसका क्या क्या फंक्शन है, उसके बारे में हम देखने वाले हैं।